अगले वर्ष से बीएड बंद, अब शिक्षक बनने के लिए करना होगा आईटीपी। अब ये चीज़ क्या है, आइए हम डिटेल समझते हैं। देखिए, स्पेशली ये 2 इयर्स बीएड के लिए नहीं कहा गया है कि अगर आप लोग बिना हाईलाइट पढ़े हुए ध्यान नहीं देते हो तो ये दिक्कत आप लोग के साथ में होने तय है। एक्चुअली में ये जो चीज़ें हैं ना, वो पहले भी खबर में आ चुकी थी कि फोर्थ ईयर बीएड जो होती है, बीए प्लस बीएड या फिर बीएससी प्लस बीएड या बीकॉम प्लस बीएड, ये जो चीज़ें होती है ना, वो आपके आफ्टर ट्वेल्थ आप कर सकते हो, जिसमें एक साथ आपको बीए का भी और बीएड का भी डिग्री आपको एक साथ मिल जाती थी। लेकिन ये चीज़ें ना, ये ये साल के बाद नेक्स्ट ईयर ये बंद कर दी जाएगी। अब आपको ये चीज़ करने के लिए इसमें एक ITPP course भी उसके बावजूद करना होगा, तब जाके आपको मान्यता मिलेगी। और ये जो चीज़ें हैं इनके बारे में डिटेल्स लिखा गया है कि शैक्षणिक सत्र 25 से 26 से इन कोर्सों में प्रवेश नहीं होंगे। हाल ही का एनसीटी की ओर से शैक्षणिक सत्र 24 से 25 में एडमिशन आप ले सकते हो। अब एनसीटीई ने बीएड की बजाय इंटीग्रेट टीचर एजुकेशन प्रोग्राम ला रहे हैं। खास बात यह है कि यह ट्वेल्थ के बाद सीधा आईटीपीपी कर सकेंगे। इसे बीएड की जगह लागू किया जा रहा है। इसका पाठ्यक्रम भी चार साल का होगा। एनसीटीई का कहना है कि यह बदलाव नई शिक्षा नीति के तहत किया जा रहा है। इससे पहले ग्रेजुएशन के बाद दो साल का बीएड करते थे। यहाँ ध्यान देना, इससे पहले ग्रेजुएशन के बाद दो साल का बीएड करते थे, लेकिन यहाँ देखिएगा एक मिनट, यहाँ कहा गया है कि लेकिन इससे पहले, लेकिन अब ट्वेल्थ के बाद सीधे ITPP course चार साल में कर सकेंगे। इससे अभ्यर्थियों को एक साल का फायदा होगा और ITPP course के लिए हर साल प्रवेश परीक्षा भी होगी, जिसकी मेरिट जारी की जाएगी। इसी आधार पर बनी रैंक के अनुसार में अभ्यर्थियों को कॉलेज अलॉट किया जाएगा। ये जो भी कुछ होगी सो नेक्स्ट ईयर से होगी, इस बार से कुछ कुछ नहीं होगा। और जो बीएड की जगह शुरू होने वाले इंटीग्रेट टीचर एजुकेशन प्रोग्राम के लिए कॉलेज को फिर से आवेदन करना होगा। एनसीटीई की ओर से राहत देते हुए इसमें यह फायदा दिया गया है कि पहले जिन कॉलेजों ने बीएड के लिए मान्यता ले रखी है उन्हीं के आवेदन लिए जाएंगे। इसके चार पाँच फरवरी से आवेदन भरने शुरू हो जाएंगे, जो पाँच मार्च तक चलेंगे। एनसीईटी ने स्पष्ट किया है कि यदि कोई संस्था जो एनसीटी से मान्यता प्राप्त नहीं है, नए नए कोर्स के लिए उसे खारिज कर दिया जाएगा, जो कि फीस जमा कराएंगे उसके बाद शुरू होगा। तो कुल मिलाकर यही बातें बताई गई है, जो कि फोर्थ ईयर्स बीएड को है। टू 2 इयर्स बीएड को लेकर कोई भी अपडेट फ्रेंड्स अभी नहीं दिया गया है, जो आपको मिलने वाला है सो इन फ्यूचर मिलेगा। धन्यवाद, thank you.